Welcome guys, this is HS analysis. कैसे हो आप सब? उम्मीद है बढ़िया होंगे, अच्छा कर रहे होंगे, है ना। चलो शुरू करते हैं आज का हमारा the Hindu का एनालिसिस। तो आज की डेट है 11 नवंबर, ठीक है, 2021 थर्सडे है आज। तो चलो शुरू करते हैं। <clears throat> सबसे पहले यहाँ पे अपना एक आर्टिकल दिया हुआ है इंपॉर्टेंट, इसमें बताया गया है जैसे M L M P L A D scheme को फिर से मतलब उसमें वो करेंगे बोला गया है। मतलब जैसे ये पहले स्कीम क्या है जान लीजिए, M P L A D S scheme क्या है, लोकल एरिया डेवलपमेंट स्कीम, ठीक है। इसको हम पूरा बोलते हैं member of parliament local area development scheme. अब ये स्कीम होती क्या है ये जान लेते हैं, ठीक है, फिर आपको पूरा अच्छे से समझ आ जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए, member of parliament local area development scheme, ये जो स्कीम है ये 23 दिसंबर 1993 को मतलब लॉन्च की गई थी, एक तरीके से इनेबल की गई थी, ठीक है। इसमें क्या होता था, इस स्कीम में क्या होता था कि जैसे जो अपने एम पीज़ है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उनको एक फंड एक उनको एक फंड प्रोवाइड किया जाता था। कितने का फंड? 5 करोड़ रुपीज़ का फंड प्रोवाइड किया जाता था पर ईयर। पर ईयर उनको 5 करोड़ रुपीज़ का फंड प्रोवाइड किया जाता था, ताकि वो जो उनका जो आ, मतलब जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो आए हैं, ठीक है, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में कुछ वो अपनी तरफ से सुधार करवाना चाहते हैं, कुछ अपनी तरफ से डेवलपमेंट करवाना चाहते हैं, तो जिसकी वजह से ये 5 करोड़ रुपीज़ का उनको फंड दिया जाता था, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि जैसे जो अभी आपको मालूम है पेंडेमिक के कारण जो क्राइसिस आए, तो जो अपना फाइनेंशियल ईयर है, कौन सा फाइनेंशियल ईयर, 20 से 21 और 21 से 22 टू, टू तक का जो फाइनेंशियल ईयर है, उसमें क्या हुआ कि इस फंड को मतलब सस्पेंडेड कर दिया था, सस्पेंड कर दिया था, मतलब नहीं मिलेगा ऐसा कर दिया था, ठीक है। लेकिन अभी क्या हुआ है, अभी जैसे <clears throat> अभी फिर अभी अपना ट्वेंटी ये 21 से 22 वाला जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें कुछ समय बचा हुआ है, लेकिन जो अपनी मतलब जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो सही हो चुकी है, तो जिसकी वजह से इसमें बोला जा रहा है कि जो मतलब इस फंड को मतलब ये जो फंड मिलता था इसको वापस से चालू करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी पूरा पाँच करोड़ फाइव करोड़ रुपीज़ नहीं दिया जाएगा, अभी बस 2 करोड़ रुपीज़ दिया जाएगा, ठीक है। इतना ही है इसमें, ठीक है। आपको समझ आया क्या होता है ये member of member of parliament local area development scheme, ये समझ आई है ना। ये कब लॉन्च की गई थी, जैसे मैंने भी आपको बताया, ये लॉन्च की गई थी 23 दिसंबर 1993 को, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे <clears throat> एक और दिया हुआ है कि जैसे जो अभी कैबिनेट कमेटी है अपनी, जो इकोनॉमिक अफेयर, उन्होंने क्या किया है, जो सी सी ई ए मतलब cabinet committee on economic affair, उन्होंने जैसे कहा है कि जैसे अभी किसानों को हमको हेल्प करनी चाहिए, जिसकी वजह से उन्होंने क्या किया है कि जैसे जो इथेनॉल है उसका मतलब जो शुगर से बनता है उसका जो प्राइस है वो हाई कर दिया है, ठीक है। और उन्होंने क्या किया है, जैसे कॉटन कॉरपोरेशन को क्या किया है, कितना seventeen thousand four hundred eighty five, four hundred eight point eighty five crore rupees provide किए हैं, किस चीज़ के लिए कि मतलब उसमें वो अच्छा कर सके, वो अच्छा प्राइस वगैरह दे सके उसको, ठीक है। और जूट जो है अपना, जूट के इसमें भी ऐसे ही किए गवर्नमेंट ने, ठीक है, उनको भी <clears throat> वो कर सके ताकि जैसे फार्मर्स को क्या है एक अच्छी मिनिमम सपोर्ट प्राइस वगैरह दी जा सके, ठीक है। ये आज का इतना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम आर्टिकल देखते हैं। इसमें आपको भी पता है कि वेडनेसडे के दिन, ट्यूसडे और वेडनेसडे के दिन जो हमारे एनएसए उन्होंने मीटिंग रखी थी अफ़गानिस्तान को लेके, अफ़गानिस्तान के ऊपर रखी थी। कहाँ पे? दिल्ली में, जहाँ पे बहुत सारी कंट्रीज जैसे जो क्या बोलना चाहिए, जो अफ़गानिस्तान की बॉर्डर कंट्रीज़ हैं उनको सबको इनवाइट किया था, जैसे पाकिस्तान हो गया, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, ये सारी जो कंट्रीज़ है, ऊपर से फिर रशिया, चाइना, पाकिस्तान, इनको भी सबको इनवाइट किया था। लेकिन क्या हुआ, पाकिस्तान और चाइना ने डिनाई कर दिया था, ठीक है। तो <clears throat> वही उन लोगों ने डिनाई कर दिया था, लेकिन फिर भी जो है अपनी मीटिंग हुई थी। तो इस मीटिंग में कंक्लूजन क्या निकला है, और इस मीटिंग में निकला है कि जैसे सारी जो कंट्रीज़ है वो मिलके हेल्प करेगी किसका, मतलब अफ़गानिस्तान का जो ह्यूमैनिटरी मतलब असिस्ट वगैरह है उनको प्रोवाइड कराने की मतलब बात करी गई है यहाँ पे। मतलब जैसे जो मेडिकल वगैरह थिंग्स है और वहाँ पे फूड क्राइसिस वगैरह चल रहा है, तो उस चीज़ को सही करने की बात करी गई है और कुछ नहीं, ठीक है। और जैसे अफ़गानिस्तान को कोशिश करेंगे सारे कि टेररिज्म और ये जो ड्रग ट्रैफिकिंग वगैरह है इसको कम किया जा सके, ठीक है। इस पेज पे इतना ही काम के आर्टिकल्स थे, ठीक है। अब हमारे यहाँ पे पेज नंबर टू पे मतलब सिटी वाले सेक्शन में भी एक आर्टिकल दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट है ये। वैसे तो अपन सिटी वाला सेक्शन नहीं पढ़ते, लेकिन ये वाला आर्टिकल इंपॉर्टेंट क्योंकि अपने पेपर में सीधे सीधे रिवर्स वगैरह के बारे में भी पूछ लिया जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें बोला गया है क्या कि जैसे जो अपना <clears throat> अभी जो अपने यमुना रिवर है, ठीक है, उस टाइम क्या हुआ, छठ पूजा के टाइम वहाँ पे क्या हुआ, उसमें जो ऊपर साइड है वहाँ पे झाग बहने लगी, ठीक है, झाग बनने लगी। तो उसी चीज़ को देखते हुए वहाँ पे क्या हुआ कि दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या किया, दिल्ली गवर्नमेंट ने उसको हटाने की कोशिश की, किसकी, बोट्स वगैरह की हेल्प से, रस्सी वगैरह की हेल्प से, मतलब ऊपर ऊपर से वो झाग निकाल रहे थे, ठीक है। तो <clears throat> उसी चीज़ को देखते हुए ये आर्टिकल छपा हुआ है। वैसे तो इस पर बहुत सारे लोग हंस रहे थे कि ये कोई परमानेंट इसका सॉल्यूशन नहीं है, ऐसा बोला जा रहा था, ठीक है। लेकिन जैसे जो आ, मतलब दिल्ली गवर्नमेंट है उनकी तरफ से बोला गया कि अभी छठ पूजा का टाइम है, इसके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने से लोगों को इंजरी हो सकती है, जिस वजह से हम इसे हटा रहे हैं, ठीक है।
ये था उसका। अब अपन जैसे जान लेते हैं ये क्यों आया, तो ये हुआ पॉल्यूशन की वजह से। बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में क्या हो रहा है, यमुना नदी जो है उसमें पॉल्यूशन हो रहा है, जिसकी वजह से अब पूरी नदी के ऊपर झाग झाग बन के आ गई थी, ठीक है। वही चीज़ें यहाँ पे, तो उसी चीज़ को मतलब जैसे बताया जा रहा है कि <clears throat> मतलब वो करना चाहिए, मतलब जैसे ठीक करना चाहिए, जल्दी से जल्दी कुछ करना चाहिए नदी का। इसमें जैसे एक अपना अभियान चलता है, ठीक है, जिस अभियान का नाम है उसमें दिया हुआ है, इस जिस अभिना अभिनाम का यमुना यमुना जी ए अभियान, ठीक है। ये जो है ये कब two thousand sorry seven February two thousand seven को लॉन्च हुआ था, ठीक है। अभियान जी ए ये रहा यमुना जी ए अभियान, ठीक है। ये कब लॉन्च हुआ था, सेवन फरवरी 2007 को ये लॉन्च हुआ था, ठीक है। इसमें क्या था कि मतलब जैसे जैसे पहले नाइनटीन अपना समथिंग 1992 या 1983 समथिंग से क्या हो रहा है, यमुना बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड होने लगी थी। तो धीरे धीरे वहाँ पे क्या लोग उसको एफर्ट कर रहे थे, एफर्ट डाल रहे थे कि वो सुधर जाए, मतलब ऐसे धीरे धीरे। तो आगे चल के क्या हुआ कि जैसे आ, मतलब इन लोगों का जो ग्रुप था उसी को इस अभियान में मतलब इस अभियान में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। ये अभियान कब किया गया कन्वर्ट, याद रखना अभियान ये कब मतलब शुरू किया गया, इसको फॉर्मलाइज कब किया गया, सेवन फरवरी 2007 को, ठीक है। अब जान लेते हैं अपन यहाँ पे जो अपनी रिवर है, अब जैसे देखो रिवर के बारे में पढ़ लेते हैं अपनी यमुना नदी के बारे में, ठीक है, पूछ लेता है इससे भी क्वेश्चंस। तो यमुना जो नदी है ये सबसे पहले तो गंगा की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, और ये सेकंड सबसे लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है, है ना, गंगा की, ठीक है, गंगा की सेकंड सबसे लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है। और जैसे जो देखा जाए तो ये सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है इंडिया की, ठीक है, सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है इंडिया की, ये सबसे लॉन्गेस्ट, सेकंड सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। और ये मतलब कौन सी, किसकी ट्रिब्यूटरी है, ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। और सबसे लॉन्गेस्ट है ये, लार्जेस्ट है सेकंड नंबर पे, ठीक है, और लॉन्गेस्ट है पूरे इंडिया में वन नंबर पे, ठीक है। ये जो ओरिजिनेट होती है कौन से, जो अपना आ, कौन सा ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है, ये होती है अपने यमुनोत्री ग्लेशियर है ना, उससे ओरिजिनेट होती है। और इसकी जो टोटल लेंथ है, इसकी टोटल लेंथ है 1376 किलोमीटर यानी 855 माइल्स, माइल्स, ठीक है। इसके बाद जैसे जो ये गंग, ये जो रिवर है, जो यमुना रिवर है, ये क्या गंगा में कहाँ पे जाके मिलती है, त्रिवेणी संगम, जो मतलब अपना प्रयागराज है ना, जहाँ पे अपन कुंभ मेला बोलते हैं, जो कुंभ मेला बारह बारह साल में एक बार लगता है ना, वहाँ पे जाके ये गंगा से मिल जाती है, ठीक है। मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, एक मिनट।
जैसे आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये जो रिवर है ना अपनी, ये जो डार्क इसमें, ये है कौन सी, गंगा, वो यमुना रिवर, ठीक है। और ये यहाँ जाके कहाँ मिलती है, ये जो इलाहाबाद है यहाँ पे, यहाँ पे ये गंगा से मिलती है। ये देखिए गंगा इधर से होती हुई आ रही है, ठीक है। तो ये है, ये इधर से आती है सीधे अपने यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बताया है कौन से ग्लेशियर से आके मिलती है, यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे आप बोलोगे सर इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, यहाँ क्यों, मतलब जैसे यहाँ पे क्यों लाया है, तो इसमें यहाँ पे ये है कि जैसे ये जो फिशिंग है, मतलब क्या हुआ आपको पहले बताता हूँ। जो टर्टल्स है अपने, कौन से, ओलिव रेडली टर्टल्स, इनकी जो प्रजाति है दिन ब दिन मतलब बहुत घटती हुई जा रही है और यह भी एक तरीके से बोलना चाहिए बहुत ज़्यादा कम टर्टल्स हो गए हैं ये, इनकी जो प्रजाति है वो विलुप्त होने के कगार पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि गवर्नमेंट ने क्या किया, इनको रिजर्वेशन दिया, मतलब जैसे एक तरीके से इनको एक एरिया, जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पे बैन कर दिया क्या फिशिंग करना, क्योंकि इनको फिशिंग की वजह से बहुत ज़्यादा हार्म हो रहा था और इसी वजह से ये लोग मतलब इनकी जो सर्वाइवल है वो ख़त्म हो रही थी। जैसे इनके एग्स वगैरह डिस्ट्रॉय हो जाते थे, या फिर जैसे जो फिशर्स फिशर्समैन वगैरह वो जाल वगैरह डालते थे फिशिंग के लिए तो उसमें ये फंस जाते थे, या फिर इनको नुकसान होता था बहुत सारा, और जैसे मेटिंग वगैरह कर रहे होते थे तो भी डिस्टर्ब होता था बहुत ज़्यादा। तो इस वजह से वो गवर्नमेंट ने क्या किया, वाला जो पूरा एरिया है, कौन सा गजनाम डिस्ट्रिक्ट वाला, और भी जो एक और डिस्ट्रिक्ट है कौन सा, आ, जो अपना आ, के गिहार गिहार मथा डिस्ट्रिक्ट है, है ना, गिहार मथा वाला जो एरिया है, ये सारा जो एरिया है उधर का, आ, मतलब जैसे मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, वो क्या किया है गवर्नमेंट ने वहाँ पे रिज़र्व कर दिया है इन टर्टल्स के लिए कि वहाँ पे मतलब कोई और जैसे फिशिंग वगैरह नहीं कर सकता, ठीक है। तो वहीं पे ये लोग फिशिंग कर रहे थे कुछ लोग जिनको गवर्नमेंट ने पकड़ा। ये मेन इसका मकसद क्या है कि जैसे वहाँ पे मैं बताना ये चाह रहा हूँ इसमें कि जैसे ओलिव एट्री मतलब ओलिव रेडली टर्टल्स उनको रिजर्वेशन मिला है और कौन से एरिया में मिला है मैं आपको दिखा देता हूँ मैप में, एक मिनट। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो अपने ओली ओलिविया जो रेडी रेडिली जो मतलब टर्टल है इनके बारे में इनका जो मतलब वो नेम है, इनको अपन लेपिडो चाइला चाइलास ओलिवियंस भी वो ओलिवी ओलिवेन वो ओलिविसियन वो बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो है पैसिफिक जो है रेडिली सी टर्टल है ये लोग, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो है इनकी फैमिली है, फैमिली कौन सी बिलोंग करते हैं, शी शिलोनिदिया, शिलोनिदिया ये फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और इनके जैसे जो सेकंड स्मॉलेस्ट मतलब जैसे टर्टल है, मोस्ट सेकंड स्मॉलेस्ट वर्ल्ड के टर्टल है, और जैसे मोस्ट अबुंडेंट भी है ये, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे देख सकते हो मैंने सब कुछ प्रोवाइड कर दिया इसका, ठीक है। मैं Telligram- चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा इसकी पीडीएफ भी और ये नोट्स वगैरह सारे, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं।
मैप में कौन सा वाला हिस्सा है मुझे एग्जैक्टली मैप मिल नहीं रहा है, लेकिन मैं बता देता हूँ। जैसे ये जो अपना जो याद रखिएगा जो भुवनेश्वर है ना, भुवनेश्वर के जो आगे वाला एरिया है ना वही, ठीक है, मतलब थोड़ा सा आगे वाला उसमें ऐसा, ठीक है। उसके बाद यहाँ बात गाइस यहाँ पे नीचे जो है यहाँ पे कलारी, मतलब जैसे एक आर्ट, इंडियन मार्शल आर्ट के बारे में दिया हुआ है, ये अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है, आर्ट एंड कल्चर के ये इसमें बताया जाता है ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो इसमें बताया क्या जा रहा है, ये इम्पोर्टेंट हो चुका है, आप यहाँ पे भी पढ़िए इसके बारे में, ठीक है। मैं बता दे रहा हूँ वैसे, लेकिन इसको जैसे आर्ट एंड कल्चर की जो बुक है उसमें जाके अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया रहा है, कलारी, मतलब जैसे जो कलारी है जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसके बारे में पहले पढ़ लेते हैं, आपको बता देते हूँ। जैसे जो कलारी पुट्टू बोलते हैं इसे, ठीक है, कलारी है, ठीक है। उसके बाद कलारी नाम से भी जानते हैं इसे, सिंपल नेम। और ये जो ओरिजिनेटेड कहाँ से है, ये केरला से ओरिजिनेटेड है, ठीक है। ये थ्री थाउजेंड ईयर्स पहले से चलता आ रहा है, ठीक है, इंडिया में। और ये इसके ओरिजिन कंट्री कौन सी है, इंडिया ही है। और इसको और कौन से नाम, कलारी नाम से और कलारी पाइत, कलारी पाइत से भी जानते हैं इस नाम से, ठीक है। इसके जो क्रिएटर है वो कौन है, इसके जो क्रिएटर है परशुरामा, जो वो एज पर लेजेंडरी, एक लेजेंडरी थे जिनका नाम परशुरामा था, उन्होंने इसको क्रिएट किया है, ठीक है। और इसका मीनिंग क्या होता है, कलारी और कलीपट्टू का मीनिंग क्या होता है, इसका नाम होता है प्रैक्टिस, मतलब इसका मीनिंग जो होता है वो practice in the art of the battle field, ठीक है, इसका ये मीनिंग है। और इसमें ये बता, ये इसका समझ आया आपको क्या आता है। तो इसमें ये आर्टिकल क्या बता रहा है कि जैसे क्या हो रहा है कि जैसे पहले अभी को वो मतलब लॉकडाउन के कारण आ नहीं रहे थे, लेकिन अब धीरे धीरे क्या हो रहा है कि बच्चे वहाँ पे सीखने चालू कर रहे हैं, ठीक है, मतलब आना चालू कर रहे हैं। यहाँ पे उसी के आगे एक आर्टिकल दिया हुआ है, ये भी थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसमें क्या है कि जैसे जो हमारे जो आ, मतलब wild life institution of India Dehradun के जो वो है प्रोफेसर से, मतलब कुछ लोग हैं, उन्होंने क्या किया कि जो टेन फिशिंग कैट्स है, मतलब जो फ़िश को पकड़ के खाती है, ठीक है, जो फिशिंग का फ़िश का शिकार करती है, उन कैट्स के ऊपर स्टडी करने के लिए मतलब वो किया है। तो इसमें ये जो फ़िश है, ये जो मतलब कैट्स है, ये कहाँ पाई जाती है, कोरिंग कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश में। बस इतना ही इंपॉर्टेंट है इसमें, कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में समझ लेते हैं इसमें। और इसमें बता दूं कि टोटल एक सौ पंद्रह फिशिंग कैट्स वगैरह इसके अंदर प्रेजेंट है। कौन सी sanctuary, Coringa wild life sanctuary, इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। आप मैप देख लीजिए आंध्र प्रदेश का, इसमें यह यहाँ पे स्थित है, ठीक है, यहाँ पे है कोरिंगा नेशनल पार्क, ठीक है, इसके बारे में पढ़ते हैं, यहाँ पे याद रखिएगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश का मैप है, तो ये जो उड़ीसा वाला जो पार्ट है यहाँ से सीधा आता है, इसके बाद जो कर्व है सबसे पहला ऐसा वाला, ठीक है, यहाँ पे ऐसे याद रखिएगा ऐसे। तो चलिए समझते हैं अब इसके बारे में पढ़ते हैं। मैप में शो हो गया, चलिए देखिए ये जो कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, ये कहाँ पे है, काकीनंद, काकीनंदा, जो आंध्र प्रदेश में जो काकीनंदा सिटी है वहाँ पे ये स्थित है, ठीक है। इसमें जो है जैसे मतलब ये सबसे ज़्यादा, it is the second largest स्ट्रेच मतलब जो सेकंड सबसे बड़ा जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है वह यहीं पे प्रेजेंट है, ठीक है, जिसमें 24 जो 24 मैंग्रोव ट्रीज की स्पीसीज़ है और 120 बर्ड्स की स्पीसीज़ है, ठीक है। और ये इस्टेब्लिश कब किया गया था? 5 जुलाई 1978 में। और ये याद रखना कि ये समुद्र के किनारे है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे जैसे पानी बहुत ज़्यादा है और जिसकी वजह से ये जो कैट्स वगैरह ये भी यहीं पाई जाती है। कहाँ पे? यहीं पे, क्योंकि यहाँ पानी अच्छा है। और ये जो फिशिंग कैट्स है, मतलब ये फिश मतलब फ़िश खाती है, फ़िश का शिकार करके, ठीक है, आए समझ। अब यहाँ पे नेक्स्ट आर्टिकल है, जैसे हमारे जो राजनाथ सिंह जी जो है उन्होंने क्या कहा है कि जैसे आर्म फोर्सेस को जैसे मतलब रेडी रहना चाहिए, बोले कोई सी भी मतलब कैसे भी कोई सी भी अगर जैसे सिचुएशन आती है उस चीज़ के लिए, बोले जैसे उन्होंने एक हिंट की है कि जैसे मतलब बॉर्डर डिस्प्यूट जिस हिसाब से चल रहा है उस हिसाब से उन्होंने मतलब तैयार रहना चाहिए हमारी किसको, आर्म फोर्सेस को, ठीक है, ऐसा बताया गया। बाकी सब तो वो पॉलिटिक्स वगैरह। हाँ, यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल है बहुत ज़्यादा। <clears throat> फिफ्टीन नवंबर को, फिफ्टीन नवंबर को क्या मनाया जाएगा आपसे? जनजाति गौरव दिवस, ठीक है। ये जनजाति गौरव दिवस ये जो है ये मनाया जाएगा, ठीक है। इसको यूनियन जो अपनी यूनियन कैबिनेट है उन्होंने अप्रूव किया कि <clears throat> फिफ्टीन नवंबर को, पंद्रह नवंबर को क्या जनजाति गौरव दिवस मनाया जाएगा, ठीक है। और इसमें जैसे किसकी याद में ये मतलब remember to contribution of tribal fighter freedom fighters, मतलब जैसे जो ट्राइबल फ्रीडम फाइटर्स थे उनकी याद में ये दिवस मनाया जाएगा, ठीक है। और जैसे ये जो है फिफ्टीन नवंबर ये इसी दिन क्यों मनाया जा रहा है, क्योंकि इस दिन जो है हमारे जो बिरसा मुंडा जी थे जो मतलब फ्रीडम फाइटर थे, बहुत ज़्यादा मतलब उन्होंने वो किया था, ठीक है, वो उनके बर्थ एनिवर्सरी है इस दिन, ठीक है। और ये एक ट्राइबल फ्रीडम फाइटर थे। और जैसे यहाँ पे बता दूँ कि जो और भी बहुत सारी जैसे फ्रीडम मतलब ट्राइबल कम्युनिटीज़ थी जिन्होंने क्या किया था, मतलब फ्री इंडिया की फ्रीडम के लिए बहुत ज़्यादा अपना बलिदान दिया था, जैसे कि संथाला, तमार तमार्स, ठीक है, कोल्स, भील्स, खासीस और फिर मिजोस, ठीक है, ये सारे नेम है, कुछ नेम है, ठीक है, और मतलब और भी है लेकिन इतने कुछ नेम है, ठीक है। और एक और चीज़ यहाँ पे कि म्यूज़ियम मतलब एक म्यूज़ियम का भी इनॉर्गरेट इनॉग्रेट करेंगे जो हमारे पीएम प्रधानमंत्री मोदी जी है, जो कि उन्होंने 2016 की जो इंडिपेंडेंस डे की जो उनकी स्पीच थी उसमें उनमें उसमें बोला गया था कि जैसे एक ट्राइबल फ्रीडम फाइटर म्यूज़ियम बनाएंगे रांची में, तो वो बना दिया उन्होंने, ठीक है, वहाँ पे बन गया है, ठीक है। और वहाँ पे जैसे आ, ये जो है <clears throat> बिरसा मुंडा जी की जो एनिवर्सरी है उसी को मार्क करने के लिए बनाया गया, ठीक है। ये आर्ट एंड कल्चर का पार्ट है, याद रखना, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी जैसे ये न्यूज़ में आ गया तो ये वाला जो पूरा एरिया है ना, ये जो आर्ट एंड कल्चर में पूरा ये जो फ्रीडम फाइटर में भी ये जैसे <clears throat> अपने जो मॉडर्न हिस्ट्री में भी फ्रीडम फाइटर वाला जो हिस्सा है, मतलब फाइटर्स का वो आएगा ना, तो उसमें ट्राइबल कम्युनिटी का अच्छा पढ़ना, ठीक है। और आर्ट एंड कल्चर में भी जैसे <clears throat> ये जो इससे रिलेटेड लिंक लिखना है, ठीक है, किससे रिलेटेड, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है, ये जो म्यूजियम वगैरह बनाया गया ना, मतलब जो ट्राइबल आर्ट्स वगैरह इससे रिलेटेड, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल ये है कि जैसे इंडिया और यूएस ने एक ट्रेड प्रोजेक्ट, एक ट्रेड प्रोजेक्ट साइन किया है जिसका नाम है क्या, जिसका नाम है defence technology and trade initiative, ठीक है। इसको डी टी टी आई भी बोलते हैं। इन्होंने साइन किया जिसमें बात करेगी कि जैसे दोनों एक साथ डिफेंस के जो सेक्टर है इसमें दोनों एक साथ मतलब वर्क करेंगे, जैसे कॉपरेशन वर्क करेंगे और जैसे इक्विपमेंट्स वगैरह है वो डेवलप करेंगे, इसमें बात करेगी ये, ठीक है। इसमें जो पहला इक्विपमेंट है, मतलब जो फर्स्ट प्रोजेक्ट है इक्विपमेंट का, उसमें उन्होंने क्या किया है, एयर लॉन्च उम्मीद उम्मन उम्मनंद एरी एरियल व्हीकल जो है इसको मतलब उमनंद एरियल व्हीकल जो है इसको मतलब जॉइंटली बनाएंगे ये लोग, ठीक है। <clears throat> ये एक एयर मतलब air working group air system है, ठीक है। तो इस चीज़ की बात हुई है। इसमें बहुत सारे मतलब ये लोग क्या करेंगे साथ में, मतलब बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ वगैरह और नए नए वो करेंगे, ठीक है। मतलब नए नए जो वो है कॉपरेशन के साथ चीज़ें, इक्विपमेंट्स जो आर्मी डिफेंस इक्विपमेंट्स है और जैसे जो ये चीज़ें है मतलब <clears throat> इक्विपमेंट्स होते हैं जो आर्मी के, वो सारे क्या करेंगे ये बनाएंगे, ठीक है, साथ में रह के। अब यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट आर्टिकल ये दिया है कि जैसे आपको पता है हर साल हर साल क्या होता है, जो नेपाल के जो आर्मी के चीफ होते हैं उनको अपने यहाँ पे इंडिया में क्या दिया जाता है, उनको आ, मतलब एक ऑनर रैंक ऑफ जनरल, मतलब उनको भी जनरल की रैंक दी जाती है, ठीक है, <clears throat> इंडिया में, ठीक है, जो कहाँ के नेपाल के जो आर्मी चीफ होते हैं उनको, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और ये हर साल होती है, कस्टम मतलब एक तरीके से त्यौहार ही बोल सकते हैं आप इनको, ये इस टाइप का होता है। हर जो हमारे इंडिया के जो है आर्मी चीफ उनको भी वहाँ पे मिलता है, ठीक है, ये चीज़ें याद रखना, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे ऊपर ही जैसे <clears throat> ऊपर ही एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल दिया हुआ है, मतलब उतना खास नहीं है, लेकिन यहाँ पे जैसे बताया कि जैसे दुबई जो है यूएई की गवर्नमेंट है, उन्होंने क्या किया, इंडियन एयरफोर्स को उन्होंने जो मतलब एक <clears throat> वो किया है, मतलब एक वो किया, क्या बोलना चाहिए, एक वो जो एयर शो है जिसका नाम है बिनियल दुबई एयर शो। ये जो एयर शो है ये मतलब लॉन्च उन्होंने वो किया है, तो इसमें उन्होंने इंडिया को भी इनवाइट किया है। तो इंडिया वहाँ पे क्या करेगा, एक लाइट वेटेड अपना जो तेजस विमान है, तेजस एयरक्राफ्ट है एल है ना, वो उस, उसको वहाँ पे उसका मतलब उसका वहाँ शो करवाएगा, ठीक है, शो करेंगे। तो इसके तेजस के बारे में पढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और ये जो मतलब ये जो ये है ना, ये अगले वीक में वो हो गया, ठीक है, ये अगले वीक में होगा। तो तेजस के बाद में पढ़ लेते हैं। तेजस जो है ये क्या है, लाइट वेटेड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, ठीक है। ये जो प्रोजेक्ट है ये सबसे पहले कब लॉन्च हुआ था, 1983 में, ठीक है।
और जैसे इसका जो <clears throat> डिज़ाइन है ये एयर टू एयर और एयर टू ग्राउंड और एयर टू सी ये सब में मतलब काम कर सकता है अच्छे से। और इसका लाइट वेट होने के कारण ये बहुत ज़्यादा वो कर सकता है मतलब अच्छे से। और इसने क्या किया है, मिग ट्वेंटी वन जो फाइटर जेट था उसको रिप्लेस किया है खुद की जगह पर, ठीक है। और ये जो प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कॉस्ट है इसकी कितनी है, मतलब एक जो यूनिट बनाने को मतलब जैसे प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कॉस्ट जो है इसकी कितनी है, seventeen thousand two hundred eight nine sixty nine जो करोड़ रुपीज़ समथिंग। और जो इसकी एक तेजस विमान बनाने की जो कॉस्ट आती है वो कितनी आती है, लगभग 220 से मतलब 220 से लेके 250 करोड़ रुपीज़ तक का एक वो बनाने की आती है, ठीक है। इसमें जो इंजन लगा है F forty G E I N twenty लगा हुआ है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे नेक्स्ट जो एक आर्टिकल दिया हुआ है वर्ल्ड सेक्शन की न्यूज़ में, इसमें जैसे ये दिया है C A A T S A जो सेंसेशन एक्ट मतलब वो जो है उसके ऊपर दिया हुआ है। इसमें मतलब जैसे जो अपना इंडिया है, इंडिया क्या एस फोर हंड्रेड खरीदने वाला है कैसे, मतलब जैसे जो एग्रीमेंट हो चुका है किसके साथ, रशिया के साथ खरीदने का, तो उसी के बारे में बात है कि अमेरिका का व्यू है। ये the Hindu के खुद की मतलब एक रिसर्च है बोलना चाहिए, तो उसी में पॉलिटिकली और बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, पॉलिटिकली है वो, तो वही चीज़ें वो अपने को काम की नहीं है पॉलिटिकल। इसमें कुछ चीज़ें काम की है, जैसे कि मतलब इसमें अमेरिका जो है मतलब इसने क्या किया था 2017 में, ये जो है वेवर वेव वेव सेंसेशन जो लगाया था इंडिया के ऊपर, ठीक है, यूएस लॉ यूएस लॉ के तहत, जिसको अपन C A A T S A बोलते हैं, ठीक है। और ये मेनली एस फोर हंड्रेड की खरीद के लिए ही लगाया था इंडिया, मतलब रशिया चाहता था कि जैसे इंडिया जो है वो एस फोर हंड्रेड ना खरीदे, बस इसी वजह से, ठीक है। और उसी चीज़ को बोला जा रहा है कि अभी हटाना चाहिए इंडिया के ऊपर से, क्योंकि अभी स्ट्रेटेजिक रूप से देखा जाए तो इंडिया की कंडीशन ऐसी है कि उसे मतलब डिफेंस के लिए आर्म्स वगैरह की ज़रूरत है, ऐसी बातें करी जा रही है, जिसमें बोला जा रहा है कि अमेरिका में जैसे मतलब जो दो पार्टीज़ है उनके बीच में वो हो रहा है कि हटा देना चाहिए, मतलब ये वो ऐसा करके। पर इसमें जो जो बाइडन है और जो पेंटागन है, मतलब जो हेड क्वार्टर है आर्मी का उनका यूएसए की, उनका कोई इसका ऊपर आंसर नहीं रहा और कोई भी वो नहीं रहा, ये इस चीज़ को मतलब ऐसे नेगलेक्ट करते रहे, ठीक है। यही सारी बात है और कुछ नहीं, पॉलिटिक्स से भरी हुई। नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे जो वर्ल्ड सेक्शन में ही हमारी एक न्यूज़ दी हुई है कि जिसमें जैसे जो आ, जो दलाई लामा जी है, जिनको आप पहचानते होंगे, जो बहुत बड़े एक स्पिरिचुअल लीडर है, ठीक है, जो मतलब तिब्बत में बहुत ज़्यादा इनकी मान्यता है, एक तरीके से हैट थे, मतलब टोपी थी, मतलब जैसे सर का एक बोलना चाहिए, मतलब एक पगड़ी थी तिब्बत की। इनके ये इनके साथ एक मीटिंग हुई थी जिसमें जैसे जो प्रोफेसर थे कुछ जापान के, उन्होंने मतलब जैसे एक ऑनलाइन मीटिंग की थी, उसमें ही जैसे इन्हों के साथ बातचीत में यही बस पूछा जा रहा था कि जैसे क्या आप मतलब आ, मतलब वो जाना चाहेंगे, जैसे चाइनीज़ वाप, चाइना वापस घूमना चाहेंगे, मतलब जैसे तो आ, मतलब जो दलाई लामा जी थे उन्होंने कहा कि हाँ मैं जाना तो चाहता हूँ, पर मैं यहीं रहना चाहता हूँ इंडिया में शांति से, पीसफुली यहीं रहना चाहता हूँ।
मतलब जैसे पीसफुली यहीं रहना चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता कि जैसे मैं जाऊँ और जैसे कुछ भी लड़ाई झगड़े दंगे वगैरह ये चीज़ें हो, क्योंकि जो मतलब जैसे जो और इन्होंने बोला कि जैसे जो मतलब चाइनीज़ चाइनीज़ जो है मतलब जो प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, ये मतलब जो है मतलब जो चाइनीज़ जो कम्युनिस्ट पार्टी है वो जो है वो क्या बोलना चाहिए एक तरीके से कल्चरल वो नहीं समझती है, मतलब जैसे कल्चर जैसे जो कल्चर के बीच में वो है ना, क्या बोलना चाहिए, जैसे एक तरीके से वैरायटी ऑफ कल्चर नहीं समझते, ये इनका बोलना था कि जैसे जो वैरायटी ऑफ कल्चर नहीं, बीजिंग का कल्चर अलग और जैसे ताइवान का, जैसे तिब्बत का कल्चर अलग था, लेकिन इन्होंने नहीं समझा ये चीज़ें, ऐसा बोला जा रहा है। और फिर उनसे पूछा गया कि क्या आप ताइवान घूमना चाहेंगे, तो उन्होंने कहा हाँ, पर मैं ऐसे नहीं जाऊंगा क्योंकि जैसे मैं नहीं चाहता कि जैसे जो भाई भाई है चाइनीज़ चाइना के जो भाई बहन हैं और जैसे तिब्बत जो भाई बहन है, ये एक दूसरे से मतलब जैसे किसी बात पे इनकी पॉलिटिकल या फिर इसी तरीके से बहस हो, बस यही सारा कुछ है, उसमें उतना कुछ खास नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक न्यूज़ है जिसमें बताया कि जैसे जो यूएस है उन्होंने क्या किया है, जैसे अफगानिस्तान और तालिबान से क्या है एक मतलब अफगानिस्तान विज़िट और पाकिस्तान विज़िट की बात करी है, ठीक है। उनके मतलब जो स्पेशल जो मतलब कोई वो है इन्वॉय है वो एक आएगा, ठीक है, वो वहाँ पे बातचीत करने आएगा, ठीक है। और वो जो है चाइनीज़ और रशियन जो डिप्लोमेट्स है, बड़े डिप्लोमेट्स, उनसे भी बातचीत करेगा, ठीक है। बिजनेस सेक्शन है, इसमें भी उतना कुछ खास नहीं दिया, बस यहाँ पे ये है कि जैसे market market price higher than the MSP, मतलब एमएसपी को बढ़ाना चाहिए जो कॉटन के लिए। इसमें बोला जा रहा है कि जैसे जो मार्केट प्राइस है कॉटन का अभी के सीज़न का, तो वो बढ़ा है एमएसपी से, तो एमएसपी को बढ़ाना चाहिए। वैसे तो अपने ऊपर एक आर्टिकल पढ़ा, उसमें बात की गई शुगर केन और जैसे जो कॉटन प्राइस और जूट है इनके लिए मतलब एमएसपी वगैरह बढ़ाए जाएंगे, ठीक है, बढ़े हुए बढ़ाए जाएंगे, ये बातें हुई है, ठीक है। ये देखते हैं अब आगे क्या होगा, ठीक है। तो चलो इतना ही था, चलो अब देख लेते हैं हाँ एडिटोरियल्स। यहाँ पे जैसे मैंने कहा था कि मैं जो है अपने जो मतलब एडिटोरियल्स है इनको नहीं कराऊंगा पूरा, मैं बस इतना बताऊंगा कौन सा एडिटोरियल्स पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है, और थोड़ा थोड़ा ऊपर से बता दूंगा उनके बारे में, क्योंकि इस वजह से, क्योंकि जो ऑथर्स के व्यू है ये किसी के व्यू है, ठीक है, ये किसी के व्यू है, ये प्रॉपर न्यूज़ नहीं है, तो इसको आप अपने हिसाब से पढ़िए, क्या आपको सही लगता है क्या नहीं सक, क्या नहीं सही लगता है, ये मैं थोड़ी ना बताऊंगा, ये आप खुद को डिसाइड करना पड़ेगा। आगे जाके आप एक ऑफिसर बनोगे तो आपको समझ आना चाहिए, किसी दूसरे के व्यूज़ वगैरह लेना है, किसी दूसरे का व्यू कहाँ सही है कहाँ गलत है, ये सारी चीज़ें समझ आना चाहिए, ठीक है। मैं बता दूंगा तो उसको क्या है, जो वर्ड का अलग अलग मतलब निकल जाता है कभी कभी बीच बीच में, तो जिसकी वजह से क्या है पूरी जो पैराग्राफ है वो चेंज हो जाता है उसका मतलब, तो जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा वो होता है। और खुद आपको खुद को दूसरे के व्यूज़ वगैरह लेने में मतलब दूसरे के व्यूज़ वगैरह समझना चाहिए। भले ही आपको इंग्लिश में नहीं आता ना, इसको ट्रांसलेट कर दो अपने गूगल ट्रांसलेट वगैरह इसकी वजह से, लेकिन इसको पढ़ो क्योंकि ये ज़रूरी है, ठीक है, ज़रूरी है दूसरे के व्यूज़ लेना, लेकिन पूरा व्यूज़ मत लेना, याद रखना, जो तुम्हें सही लगता है तुम्हारे हिसाब से, तुम्हारे हिसाब से जो सही लगता है वो चीज़ें करना है यहाँ से, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ कौन से कौन से पढ़ना।
ये वाला ये वाला मत पढ़ना, ये जो है वो राफेल जो घोटाला हुआ था उसके बारे में, ठीक है। ये वाला पढ़ लेना, ये डीमोनेटाइजेशन कैसे हैं, मतलब जैसे इम्पैक्ट क्या पड़ा उसके, नेगेटिव इफेक्ट्स, पॉजिटिव, थोड़े बहुत पॉजिटिव इफेक्ट, ये सारी चीज़ें उसमें, जैसे इकोनॉमी पे इफेक्ट वगैरह, ये सारी चीज़ें उस पर डिस्कस की है। किसके, जो अपने डीमोनेटाइजेशन हुआ था ना उसके बारे में, तो ये पढ़ लेना, ठीक है, ठीक है। और इसको ऐसा है कि नोट डाउन करके मत रखना, ये जो है ना एडिटोरियल्स, इनके कभी नोट्स मत बनाना, कभी मत बनाना, ये किसी दूसरे के विचार है, इनको आप अपने विचारों के साथ मेल कीजिए, मतलब अपने जो थिंकिंग प्रोसेस है उसके साथ मिलाइए कि अपनी थिंकिंग कैसी है, ये कैसी है, लेकिन अपनी थिंकिंग चेंज मत करना, याद रखना, अपनी थिंकिंग चेंज मत करना, जो तुम्हारी सोच है ना उस हिसाब से सोचिए। एड, क्या क्या एडिटोरियल, मतलब उसको एक तरीके से वो कीजिए कि क्या एडिटर ने सही लिखा है, हाँ ये चीज़ें मेरे हिसाब से सही होनी चाहिए, ये गलत होनी चाहिए, ये तुम्हारे खुद के विचार है, इसको पढ़ाना और इसको मतलब समझाना बेकार बातें हैं, ठीक है। दूसरा जो है यहाँ पे ये है कि जैसे ये चाइनीज़ के साथ मतलब वो चीज़ है, ये भी पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल रिलेशंस के उससे, ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये वाला जो है, ये वाला जो एडिटोरियल, ये मत पढ़िए, ठीक है, ये मत पढ़िएगा क्योंकि ये उसके बाद का है, जैसे कोविड नाइन्टीन के टाइम का है, वो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट और कुछ नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये वाला ज़रूर पढ़ लेना और ये वाला भी ज़रूर पढ़ना है, ये वाला तो इम्पोर्टेंट है ही। ये जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की सोच है, जो उनका नारा था, जैसे जय भीम करके जो एक नारा है, जय नारा है, उसके बारे में दिया हुआ है क्या सही है क्या गलत है, उसके बारे में ऑथर्स ने अपने व्यूज़ बताए, ठीक है। आपके व्यूज़ क्या है वो चेंज मत कीजिएगा, लेकिन ऑथर्स के व्यूज़ लीजिए, ठीक है, जानिए उसको क्या बोलना चाह रहा है, वो कहाँ सही है कहाँ गलत है, ये सारी चीज़ें समझने की कोशिश कीजिए। इसीलिए बोलते हैं एडिटोरियल्स पढ़ने को, ठीक है। एडिटोरियल्स का मतलब ये नहीं है कि जैसे उसको अपन एक बुक की तरह या फिर एक जैसे न्यूज़ वगैरह है कि ये परमानेंट चीज़ है, ये किसी के, ये ऐसा नहीं है कि ये हुई है या फिर ऐसा नहीं है कि ये होने वाली है, ठीक है, ये किसी के व्यूज़ है, किसी के थॉट्स है, ठीक है, तो ये आप ज़रूर लीजिए, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो है, ये वाला क्या है, इसमें भी जैसे जो अभी सारी जो आपको मालूम है कोविड सारी कंट्रीज़ वगैरह जो है वो बात कर रही किस चीज़ को लेके, अभी जो ग्रीन पाथ वगैरह इस चीज़ को लेके कि मतलब जैसे क्लाइमेट चेंज वगैरह बहुत हो रहा है, पोल्यूशन बहुत हो रहा है उस चीज़ को, तो इसी में वही बताया गया है कि क्या इंडिया के पास राइट है फॉसिल फ्यूल्स को बस बर्न करने का, क्या इंडिया के पास राइट है कि वो अपने क्लाइमेट को हार्म करे, इस चीज़ के बारे में बात करी गई है। इंपॉर्टेंट है, पढ़ लेना, इससे व्यूज़ मिलते हैं, इससे थोड़े से मतलब एक अपने को वो मिलते हैं, पॉइंट्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये सारा हो गया, ठीक है। इसके बाद ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और ये भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इंडिया से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। कल वाला जो ये वाला यहाँ का एक पोर्शन था जो इसमें कॉप्स वगैरह के बारे में बताया था कि जैसे वो चीज़ें, तो उसके लेके एक आर्टिकल भी आया था, उसमें जैसे तमिलनाडु गवर्नमेंट ने क्या किया है कि एक दिन की छुट्टी दी है किसको, जो लोअर से लेके हेड कांस्टेबल, मतलब जो हेड कांस्टेबल तक की जो रैंक है पुलिस में, उन लोगों को एक दिन की छुट्टी दी है ताकि वो फैमिली के साथ अच्छे तरीके से रह सके, खुद का जो है मतलब एक मतलब एक अच्छे तरीके से खुद को अच्छा अपना टाइम दे खुद का, क्योंकि वो आठ से दस घंटे की डेली ड्यूटी करते हो ना ऑफ रहता है ना कुछ ना कुछ, जिसको देखते हुए ये सारी चीज़ें की हुई है, ठीक है। और ऊपर से पता है आपको कि जैसे जो लोअर नीचे से जो रैंक रहती है उसमें कैसी हालत रहती है उनकी घिसी पिटी, जिसकी वजह से ये किया गया है, ठीक है। चलो हो गया सारा अपना। तो आपको जैसे अगर इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो मैं इसको Telligram- चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ पे उस चैनल पे इसकी पीडीएफ जो the hindu की पीडीएफ है ये अपलोड करता हूँ, ठीक है। और जो अदर नोट्स वगैरह जो अदर चीज़ें मैंने बताई है ना, ये सारे भी वहीं पे प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो वो Telligram- चैनल ज्वाइन कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, डेली बेसिस पे ऐसी वीडियोस देखने के लिए। Have a nice day, सबको अच्छे से तैयारी कीजिए।